नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस Gharelu Khabar चैनल में। दोस्तों, नए साल का पहला सूर्य ग्रहण 6 जनवरी यानी रविवार को है। हालांकि इस बार आंशिक सूर्य ग्रहण होगा जो कि धरती के उत्तर पूर्वी एशिया और उत्तरी पैसिफिक देशों में दिखाई देगा। भारत के लोग इस सूर्य ग्रहण का दीदार नहीं कर पाएंगे, मगर इसका प्रभाव ना पड़े इसके लिए कुछ उपाय करना जरूरी होता है। आज मैं अपने इस वीडियो में उन्हीं सब उपायों की चर्चा करूंगी जो कि सूर्य ग्रहण के बाद आपको करने हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और मेरा वीडियो लास्ट तक सुनें। इस बार का सूर्य ग्रहण वर्ष 2019 का जो 6 जनवरी को लगने वाला है, वो भारतीय समयानुसार सुबह 5:04 से शुरू होकर 9:18 तक समाप्त हो जाएगा। ग्रहण के दौरान लोग ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए कई तरीकों को आजमाते हैं, जैसे सूर्य ग्रहण लगने से पहले दूध, दही जैसी चीज़ों में तुलसी के पत्ते डाल देना, ग्रहण से पहले ही सारा खाना खाकर ख़त्म करना, सब्जियों या फलों को ना काटना और घर में बंद रहना, घर के बाहर ना निकलना। लेकिन क्या आप जानते हैं, सूर्य ग्रहण के बाद भी ऐसे ही कुछ कामों को करना रहता है, क्योंकि लोगों का मानना है कि ग्रहण के बुरे प्रभाव से खुद को और अपने घर को बचाने के लिए कुछ उपाय किए जाना जरूरी होता है। तो चलिए जानते हैं वो कौन-कौन से उपाय हैं जिन्हें लोग ग्रहण के बाद किया करते हैं। मान्यता के अनुसार ग्रहण के तुरंत बाद किसी भी काम को करने से पहले स्नान जरूरी करना चाहिए। सिर्फ खुद को ही नहीं बल्कि घर के मंदिर में मौजूद सभी भगवानों की मूर्तियों को भी नहलाना या फिर गंगाजल छिड़कना चाहिए। मूर्तियों और खुद को नहलाने के बाद पूरे घर में धूप बत्ती कर शुद्धिकरण करना चाहिए। घर में या बाहर मौजूद तुलसी के पौधों को भी गंगाजल डालकर स्वच्छ करना चाहिए। कुछ लोग तो अपने घरों को पानी से भी धो डालते हैं, इसलिए पानी को से घर में पोछा या धोना चाहिए। मान्यता है कि ग्रहण के बाद मन की शुद्धि के लिए दान और पुण्य भी करना चाहिए। तो दोस्तों, मैंने ये बताया कि ग्रहण के दौरान क्या करें और ग्रहण के बाद कौन-कौन से काम करें। आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.